हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Aestheticism के बारे में, जो कि आपके पार्ट वन का पेपर वन का ग्रुप ए को कवर करता है। इससे पहले इससे पहले मैंने आपके group B, group C, group D, group E जितने भी टॉपिक आ सकते हैं उसको मैंने कवर कर दिया है। और इसी के साथ साथ आपका पेपर टू में जो हो रहा था रैप ऑफ the luck, उसको भी ख़त्म करने से आपका पूरा ग्रुप बी कंप्लीट हो गया है। ठीक है, मतलब पेपर टू कंप्लीट हो गया। तो पेपर वन पेपर टू दोनों कंप्लीट हो चुका है, बस आपका ग्रुप ए बचा हुआ है पेपर वन का, जिसको मैं कल के दिन कंप्लीट कर दूंगा। मतलब आज मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ और कल ये अपलोड होगा। तो कल जब अपलोड होगा तो सुबह में अपलोड होगा और सुबह से लेके शाम तक यानी रात तक इसका भी ग्रुप ए का मैं ख़त्म कर दूंगा, जो भी इंपॉर्टेंट है इसमें। तो इसको अच्छे से समझिएगा, क्योंकि ये जो ग्रुप ए है ना काफ़ी हार्ड है समझने में सारे मुकाबले। मतलब ऐसा समझ लीजिए ग्रुप आपके जो पेपर वन में जितने भी टॉपिक है उससे सबसे ज़्यादा समझने में यही एक मुश्किल है ग्रुप ए को ही। ठीक है, तो इसको अच्छे से समझिएगा। और एक और बात बता दूँ कि थोड़ी सी लेट हो गई इसी वजह से, क्योंकि मोबाइल की दिक्कत है। मोबाइल पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है। थ्री एक तो थ्री जी मोबाइल है, अपलोड होने में बहुत दिक्कत होती है। और दूसरी बात उसमें यह है कि वो अपने आप बंद हो जाता है। उसको मैंने दो बार ठीक कराया लेकिन ठीक ही नहीं होता है, तो मैंने उसको छोड़ दिया। अब थोड़ी दिक्कत हो रही है, लेकिन आपके पार्ट टू जब बैच चलेगी तो आपकी पूरी तरीके से अच्छे से चलेगी, तब तक कोई मोबाइल वोबाइल हो जाएगा या फिर कुछ ले लिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसको करते हैं शुरू से और Aestheticism को अच्छे से समझिएगा। ठीक है, क्योंकि ये आ सकता है आपके एग्जाम में। तो Aestheticism क्या है? Aestheticism is a movement, ये एक आंदोलन है। Aestheticism एक आंदोलन है, ये एक मूवमेंट है। किस चीज़ का मूवमेंट है? Of a movement of art and literature. ये एक आर्ट और literature, कला के भी, कला के क्षेत्र में और literature के क्षेत्र में एक ये मूवमेंट आया था जिसका नाम Aestheticism है। इसको अच्छे से समझिएगा इस स्लाइड को, क्योंकि इसके स्लाइड का सबसे अच्छा मतलब आपके नेक्स्ट जो है स्लाइड, दूसरे स्लाइड में आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। तो क्या है इसमें देखिए, Aestheticism is a movement of a movement of art and literature. ये एक literature का मूवमेंट है। ठीक है, यहाँ दो बार मूवमेंट है लिखा हुआ है, इसको एक बार हटा लीजिएगा। तो Aestheticism एक मूवमेंट है किसके? आर्ट, आर्ट के क्षेत्र में और literature के क्षेत्र में आने वाले, which emerge during the eighteen century, जो कि इमर्ज हुआ, जो कि पहली बार देखने को आया कब? एटीन सेंचुरी में। ठीक है, एटीन सेंचुरी में, जो कि मैं आगे आपको बताऊँ बताऊंगा ना तो आपको अच्छे से क्लियर होगा। And develop further the during the ninetieth century, और इसको डेवलप ऐसा समझ लीजिए कि लेट नाइनटीन सेंचुरी में इसका डेवलपमेंट अच्छे से हुआ था। ऐसा समझ लीजिए कि 1850 से लेकर और 1900 के बीच में इसका डेवलप डेवलपमेंट अच्छे से हुआ। अब ये क्या है? The term originated in France was and was developed by the, उसके बाद है बॉन्डेलियर और फ्लॉबर्ट। ये जो दोनों जो थे बॉन्डेलियर और फ्लॉबर्ट जो थे ना, ये इस इन दोनों का हाथ इसको डेवलप करने में बहुत ही बड़ा है। ठीक है, ये दोनों इसके originated, this term is originated in France. ये जो टर्म है आपका Aestheticism, ये ओरिजिनेट कहाँ हुआ? फ्रांस में। और इस Aestheticism को, इसकी जो मतलब है, इसकी जो इसमें जो चीज़ कवर की जाती है, इसको डेवलप करने में बॉन्डेलियर और फ्लॉबर्ट का बहुत ही योगदान रहा, और अदर्स का भी, कुछ अदर्स भी स्कॉलर रहे जिसको डेवलप करने में बहुत ही सहायता मिला, सहायता की। उसके बाद है the idea of proposed by the German philosopher Immanuel Kant. देखिए इसका idea was the propose by the German philosopher, इसका नाम आप लोग ज़रूर सुनेंगे, इमैनुअल कांट, जो कि एक बहुत ही बड़े साइकोलॉजिस्ट और स्कॉलर थे, ठीक है। तो ये जो जर्मन फिलोसफर थे, ये सबसे पहला एक, एक मतलब सबसे पहला नहीं कहिए इसको, एक, एक बुक लिखे थे, उसमें उसका नाम था क्रिटिक ऑफ जजमेंट, ठीक है। एक वहाँ पे एक वर्क लिखे थे ये क्रिटिक ऑफ जजमेंट, जो कि 1790 में आया, और इसी 1790 में क्रिटिक ऑफ जजमेंट में सबसे पहले यूज़ किया गया एस्थेटिक वर्ड को, ठीक है, एस्थेटिक वर्ड को। इसीलिए बोला जाता है कि यहीं से 18वीं सेंचुरी से इसकी शुरुआत हुई थी। यहाँ पे बोले थे ना 18वीं सेंचुरी, तो इसी वर्ड के साथ, इसी में जो एक वर्ड था एस्थेटिक, उसी वर्ड के साथ क्या होता है, इस चीज़ का डेवलपमेंट होता है। अब the view of French aestheticism was introduce into the England, into England by Walter Pater. और देखिए ये फ्रेंच में, ये फ्रांस में सबसे पहले मान लीजिए डेवलप हुआ, ठीक है। उसके बाद जब इसको फ्रेंच के साथ साथ इसमें जो इंग्लि-, इंग्लैंड में जब इसको डेवलप करना था तो उसमें सबसे बड़ा हाथ था वॉल्टर पीटर का, वही इसको इंट्रोड्यूस किए कहाँ, इंग्लैंड में, वॉल्टर पीटर। अब ये Aestheticism है क्या, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो देखिए Aestheticism है, इसमें many scholars view on this movement, many scholars view on the movement, इस मूवमेंट के जो कुछ स्कॉलर्स थे इसका मतलब क्या बताते हैं, तो ये क्या है, a work of art self sufficient as है and has no other aim for its existence. ये जो वर्क है, ये जो आर्ट है, ये कला जो है, ये खुद में सफिशियंट है, इसमें किसी और चीज़ का एम रख के नहीं चलना चाहिए। मतलब ये बोले कि ये जो है वर्क है, ये मतलब ये जो आर्ट है, ठीक है, ये कला का जो क्षेत्र है, ये खुद में पूरी तरीके से सफिशियंट है, इसमें किसी और चीज़ को ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे अब बताते हैं इसमें आगे क्या होगा। तो देखिए दिस मूवमेंट का मोटो, इस मूवमेंट का मोटो क्या था, इसका मेन रीज़न क्या था, तो देखिए art for art sake, art for art sake, कला ही कला के लिए, बस कला ही जो है, कला कला के लिए ही है। The concept of the poem, अच्छे से समझिएगा, थोड़ा आगे सबका अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको। The concept of the poem और novel is the end of itself without moral space, moral, uh, purpose. देखिए इससे पहले जो भी लिखे जाते थे ना वर्क, उसका जितने भी, जितने कला के क्षेत्र में जो भी लिखे जाते थे, जितने भी पोएम नॉवेल वगैरह लिखी जाती थी, उसका पर्पस रहता था कि उसका पर्पस रहता था कि लोगों को को लोगों को कुछ उसके माध्यम से सिखाया जाए, उसको कुछ ना कुछ मॉरल वैल्यूज़ दिए जाए, उसको जो भी पढ़े, जो भी कला के क्षेत्र में जितने भी चीज़ लिखी जाए या फिर देखी जाए। अब देखी का मतलब क्या होगा, तो देखिए कुछ स्कल्पचर हो, कुछ मूर्तियाँ बनाई जाएगी, वो भी तो एक कला है ना, मूर्तियाँ बनाना भी कला है। इसके अलावे पोएट्री लिखी जाए, पोएट्री लिखी जाएगी, प्रोज लिखी जाएगी, तो सारे चीज़ के माध्यम से हमको क्या करना है, ये लिटरेचर के क्षेत्र में कुछ ना कुछ उसको सिखाना है, कुछ ना कुछ उसको मोरल वैल्यू देनी है, नैतिक वैल्यू देनी है, या फिर पोएट्री के माध्यम से या कुछ ना कुछ के माध्यम से हमको क्या करना है, उसको पॉलिटिकल नॉलेज दे या कुछ ना कुछ सिखाना है। बट ये क्या किए Aestheticism के जो राइटर वगैरह हुए, वो क्या किए कि वो बोले कि जो कला है ना, वो कला के लिए, कला में किसी अन्य कॉन्सेप्ट को लाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मॉरल वैल्यू को ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मॉरल वैल्यू सीखनी है तो नैतिक वाली किताबें पढ़ो भाई। अगर तुमको अगर पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है तो पॉलिटिक्स वाली किताब पढ़िए। तो ये क्या किए, कला जो है उसको बोले कि कला बस कला के लिए है, आर्ट फॉर आर्ट से, यही और याद रखिएगा कि आर्ट्स आर्ट के लिए है, ठीक है। तो वो क्या बोले कि कला में किसी भी अन्य चीज़ की ज़रूरत नहीं है, कला जो है उसमें क्या करना है, कला में बस आपको पढ़कर आपको अच्छा लगना चाहिए, उसके ब्यूटनेस को बढ़ाया। क्या है, it focus on beautiness in art. सारे के सारे Aestheticism के जो राइटर हुए वो क्या किए, ब्यूटनेस को बढ़ाया। मतलब वो बोले कि कला में किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आर्ट में किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, पॉलिटिक्स को ऐड करने की, मॉरल पर्पस को ऐड करने की, लोगों को उसको सिखाने के लिए ऐसा कुछ नहीं है। उसमें क्या करना है हमको, उसकी ब्यूटनेस को बस हमको पढ़ के अच्छा लगे, हमको प्लेजर आए, हमको मज़ा आए उसको पढ़ के, उसको देख के हमको अच्छा लगे, बस ऐसा करना है, ठीक है। अब म्यूज़िक एंड LiteratureLNMUGroup, अब देखिए music and literature, art in music. और देखिए अब म्यूज़िक अभी सुनते हैं तो म्यूज़िक भी क्या, वो म्यूज़िक वगैरह सुनते हैं तो ज़रूरी थोड़ी हम इसलिए सुनते हैं कि उसको हमको देख के कुछ सीखे मिले, बहुत ही कुछ सीखे, उससे हमको प्लेजर भी तो मिलता है ना। तो इट फोकस ऑन ब्यूटी, सारे के सारे एस्थेटिक के जो जितने भी स्कॉलर हुए, जितने भी राइटर हुए, क्या किए वो ब्यूटनेस को देखे कि जिस चीज़ को हम वर्क लिख रहे हैं, जो चीज़ उसमें मज़ा आएगा या नहीं, उसको पढ़ने में अच्छा लगे, ताकि हर चीज़ को हम क्या करते हैं, सारी की सारी, सारी की सारी दिमागों वाली चीज़ें, सारी की सारी हम फोकस वाली चीज़ें, सारी की सारी हम पढ़ने वाली चीज़ों को थोड़ी ऐड कर सकते हैं कला में। तो इसीलिए इसमें क्या हुआ, बोले कि आर्ट फॉर आर्ट से, आर्ट आर्ट के लिए है, बस कला मजा मज़े के लिए, ठीक है। ये बोले कला लाइफ के लिए नहीं है, आर्ट फॉर लाइफ से नहीं है, मतलब लाइफ के मॉरल वैल्यू को सिखाना कला का मतलब नहीं है, ये बोल रहे थे। अब देखिए जैसे कि जैसे कि कुछ लोग होते हैं, अब कुछ लोग बातें करते हैं, मान लीजिए कोई बात ही कर रहा है तो किसी से बात कर रहा है तो ज़रूरी थोड़ी है वो बात के माध्यम से कुछ सीखे ही। कभी-कभी अपनों से प्रश्न, कभी-कभी अपनों से व्यक्तिगत बातें करने के लिए, मज़े के लिए, उसके, उसका हालचाल पूछने के लिए भी तो बातें होती होती रहती है। तो इसीलिए कि सारे चीज़ में हम ऐसा नहीं कर सकते कि मॉरल पर्पस को घुसा दें, सारी चीज़ में ऐसा नहीं कि हमको पॉलिटिक्स के बारे में कुछ सीखने के मिले, लाइफ के बारे में स-, सब कुछ सीखने के मिले, या सारी पोइट्री को पढ़ के हमको कुछ सीखने के मिले, ज़रूरी नहीं है। कुछ पोइट्री अच्छे के लिए होती है, जितने LiteratureLNMUGroup के वर-, वर्क होते हैं सारे के सारे अच्छे के लिए होते हैं। सब कुछ सारे के सारे कुछ लकीर के फ़कीर थोड़ी होते हैं कि सारे के सारे की जो भी होगा वो कुछ सिखाएगा ही हमको। कुछ चीज़ें हमको क्या करना चाहिए, ऐसी चीज़ें पढ़नी चाहिए जो कि जिससे हमको सीखने का ना मिले लेकिन अच्छा लगे। जैसे कि मूर्तियाँ वगैरह होती है, स्कल्पचर वगैरह, ऐसा समझ लीजिए मूर्तियाँ वगैरह होती है, उसे क्या देख के हमको कुछ सीखने को मिलता है, ज़रूरी नहीं ना है, लेकिन वो कला है, वो हमें अच्छा मूर्ति लगा, बहुत ही अच्छा उसका डिज़ाइन किया गया है, वो ब्यूटनेस को बढ़ाया। तो ये कला क्या हुआ, इस कला का मतलब वही है कि ब्यूटनेस को बढ़ाना इसके माध्यम से। अब Kant as the pioneer of the aestheticism, Kant को पायोनियर बोला गया है, इसका जो अगुआ बोला गया है, ऐसा समझ लीजिए। अब कांट का, कांट का क्या कहना था, एमेनुअल कांट, इसका नाम सुने होंगे तो देखिए एक पर्सियन स्कॉलर थे, फिलोसफर थे, जो कि एटीन सेंचुरी के, ठीक है। Was not happy with all the tradition of theories regarding the function and Regarding the function of art and literature. Kant जो थे ये पर्सनल स्कॉलर जो थे एटीन सेंचुरी के, वो हैप्पी नहीं थे इस वाली जो लाइफ से के बारे में, सारे के सारे मॉरल पर्पस को पोएट्री में घुसाने से, इस सब की वजह से ये खुश नहीं थे, क्योंकि ये सारी ट्रेडिशन वैल्यू बहुत ही उसको अजीब लग रहा था, उसको ख़राब लग रहा था। ये पुराने के पुराने ट्रेडिशन वैल्यू जो थे वो उसको लिटरेचर में उसको अच्छा नहीं लग रहा था ऐसा। अब देखिए इसके आगे ये क्या बोलते हैं, तो अब इसमें क्या है, इसके अच्छा नहीं लग रहा था, इसमें बहुत सारी चीज़ें और होती है कि उसको अच्छे नहीं लगता रहता है। इसमें मॉरल वैल्यू को ये लोग हटाना चाहते थे Aestheticism को, क्योंकि इससे पहले जो लिखी जाती थी सारी वर्क ना, सारे मॉरल वैल्यूज़ कुछ ना कुछ ऐसा उसके पास कंधे पे एक ऐसा बोझ था कि सारी की सारी चीज़ों से हमको सिखाना ही है, कुछ ऐसा कला में नहीं होगा जो कि हमें मजाक के लिए या फिर हम ऐसे ही पढ़ने के लिए करवे कर, लिख दे, ठीक है। तो उसका पर्पस पहले क्या होता था, हमेशा कुछ मॉरलिटी वाली बातें, मॉरल बातें या फिर पॉलिटिकल बातें या फिर सोशल बातें, हमको उसको कुछ ना कुछ देना है लिटरेचर के माध्यम से। लेकिन ये Aestheticism के जो भी राइटर स्कॉलर सब हुए वो सारे क्या करते थे, वो ऐसा लिखते थे वर्क जिससे उसको अच्छा लगे, मज़ा आए, उसके ब्यूटनेस को, पोएट्री की ब्यूटनेस को बढ़ाने पर ध्यान दिए। पोएट्री के ब्यूटनेस को बढ़ाने के माध्यम से वो ऐसा नहीं करना चाहते थे कि उससे कुछ ना कुछ उसको सिखा के जाए, वो बस ब्यूटनेस उसको अच्छा लगे बस दिखने में। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो ज़रूरी नहीं है हमारे, हमको कुछ हमेशा सीखने के लिए ही करना चाहिए। कुछ चीज़ें ऐसे हैं कि जो अपने अफेक्शन के लिए, अपने प्लेजर के लिए भी करना चाहिए, है ना। तो इसके फीचर की बात करें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो Aestheticism की फीचर की बात करें बात करें तो art should provide refined senses pleasure. देखिए आर्ट जो है इसका सबसे पहला कारण क्या होना चाहिए कि इसमें रिफाइंड हमको मिलना चाहिए बहुत ही अच्छे तरीके से, किसका, सेंसेस प्लेजर को, अपने सेंसेस को अच्छा प्लेजर मिलना चाहिए आर्ट को पढ़ के। अब सेंसेस का मतलब वो जो पांच सेंसेस है अपने, जो है जो हमें स्मेल करते हैं, इसी के साथ ईयर है, कान जो हम सुनते हैं, जो हम टेस्ट करते हैं, ये सारे हमारे सेंसेस है ना, तो पांच सेंसेस है, तो हमको उसी में किसी न किसी को प्लेजर मिले, ठीक है। तो ये आर्ट का सबसे पहला पर्पस होना चाहिए। दूसरा क्या बोले उसमें, aesthetic artist reject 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 Matthew Arnold and John Ruskin. देखिए एस्थेटिक राइटर जो भी थे, आर्टिस्ट वगैरह जो थे, आर्ट लिखते थे, वो क्या किए, सारे के सारे रिजेक्ट किए किसके, मैथ्यू आर्नोल्ड और जॉन रस्किन के थ्योरी को। उसका दोनों का जो थ्योरी था क्या था, art is for life sake. Art क्या है, लाइफ सेक है, मतलब आर्ट के माध्यम से हम क्या करेंगे, सारे के सारे लाइफ की मॉरल वैल्यू को सिखाएंगे, उसका उसको बारे में सारे कुछ बताएंगे, कुछ ना कुछ सिखा के जाएंगे। लेकिन जितने भी एस्थेटिक आर्टिस्ट थे वो क्या किए, they believed in the new theory, art is art sake, art is for art sake, art बस आर्ट के लिए है, हम आर्ट में कुछ ऐसा चीज़ ऐड नहीं करेंगे जिसमें कुछ पहले वाली बातें हो, ठीक है। सारे के सारे कुछ सिखाएंगे, ज़रूरी नहीं है कोई कुछ सिखाना ही है, बस ऐसा है कि लोगों को अच्छी लगनी चाहिए, लोगों को उसको प्लेजर मिले, लोगों को उसको मज़ा मिले पढ़ के, ठीक है।
ऐसा इस लोगों का कहना चाहिए। इसमें तीसरा क्या है, नो स्टडी और no moral value and social message. और इसका तीसरा इसका फीचर सबसे बड़ा था कि इसमें ज़रूरी नहीं है कुछ स्टडी जो करे उसे हमको कोई से सीखने को मिले, उसमें मॉरल वैल्यू को ऐड किया जाए या सोशल मैसेज को ऐड किया जाए, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। उसके बाद इसमें चौथा इसका फीचर का फीचर था art must be beautiful. Art क्या होना चाहिए, ब्यूटीफुल लगना चाहिए, मज़ा आना चाहिए, पढ़ के ऐसा लगे कि हाँ इसका नेक्स्ट लेवल अच्छा प्लेजर मिले। And the artist must be क्या है, and the artist must be seek beautiful in nature and the aim of the true student of aesthetics. क्या है, आर्टिस्ट जो होना चाहिए उसको उसको पूरी तरीके से नेचर की ब्यूटी को दिखाना चाहिए और उसका एम क्या होना चाहिए, एस्थेटिक वर्क के स्टूडेंट को, मतलब एस्थेटिक के जो आर्टिस्ट थे उसको बोला गया स्टूडेंट यहाँ पे, तो उसका एम क्या होना चाहिए, नेचर ऑफ ब्यूटी, ब्यूटी के नेचर को दिखाने के लिए, नेचर की ब्यूटी को, ठीक है, उसकी नेचर में जो ब्यूटी ब्यूटीनेस है, जो कि हम जो कुछ भी किसी चीज़ पे लिखते हैं उसके ब्यूटीनेस को इन्हेंस करने में लगाया गया इसको, बस अच्छा लगना चाहिए, ठीक है। अब इसमें देखिए एक और बात आपको समझाता हूँ कि जैसे हम कोई फिल्म दे, फिल्म देखने जाते हैं, ज़रूरी थोड़ी है कि हम ऐसा ही फिल्म देखें जिसमें हमको कुछ सीखने के मिले। कुछ कुछ इंटरटेनमेंट वाली भी मूवी होती है जिसको हमको देखने से कुछ भी नहीं मिलता है, सीखने को कुछ भी नहीं मिलता है, लेकिन मज़ा तो आता है। उस टाइम में हम बहुत ही स्ट्रेस फ्री तो रहते हैं, ठीक है। तो ऐसी मूवी भी देखी जाती है ना, तो उसी मूवी जो देखने को पसंद किया जाता है उसी को बोला जाता है एस्थेटिक, एस्थेटिक मूवी। उसी प्रकार की मूवी को जिसे हमको मज़ा मिले, जिसको हमसे प्लेजर मिले, उसको बोला जाता है एस्थेटिक। इसको याद रखिएगा। अब क्या है पांचवा में है, in aesthetic literature symbols idea are suggested. और देखिए एस्थेटिक लिटरेचर में क्या होने लगा, सिंबल्स और आइडियाज़ को बहुत ही अच्छे से यूज़ किया जाने लगा। इसका कारण ये था कि with the symbol help of the symbol, देखिए सिंबल्स का यूज़ होने लगा, इससे क्या हुआ, इमेजिनेशन वगैरह की डेवलपमेंट हुई ये सबसे, ठीक है। Not directly express, directly express नहीं, जैसे कि कोई भी बोरिंग मूवी रहती है उसमें क्या होला बोला जाता है, डायरेक्टली कोई सीरियस मूवी बनाई जाती है तो उसमें क्या होता है, डायरेक्ट की डायरेक्ट सारी की सारी जो होती है बहुत ही बातें होती है, उसमें कोई इंटरटेनमेंट नहीं, बहुत ही सीरियस बनाई जाती है। लेकिन उसमें सिंबल वगैरह ऐड किए गए एस्थेटिक वर्क में लिटरेचर के, ठीक है। तो इसीलिए उसमें क्या हुआ, इमेजिनेशन डेवलप होने लगी धीरे धीरे। अब क्या हुआ, here emphasize is more on the senses, senses, five human senses, taste, smell, appearance, colour and texture, ठीक है। हमारे पांच सेंसेस है ना, टेस्ट है, टेस्ट करने की, स्मेल करने के लिए, उसके बाद कलर है, आंखों की है, टेक्सचर है, एक्सपीरियंस है, ये तो बहुत सारे पांचों चीज़ है। तो इसको क्या होना चाहिए, इस पांचों चीज़ में हमको जितना हो सके हमको क्या करना है आर्ट में, इसमें बोला गया कि हमको सारे के सारे सेंसेस को क्या करना है, उसको अच्छा फील करवाना है, उसमें किसी न किसी को ऐसा हो कि उसको अच्छा लगे सेंसेस में, उसको प्लेजर मिले, ठीक है। तो इस Aestheticism का यही इसका मोटिव था कि इसमें क्या है कि लोगों को जो चीज़ पढ़े जाए, पोएट्री देखे, पोएट्री पढ़े, प्रोज पढ़े, या फिर वो कोई मूर्ति देखे, कुछ भी करे, कोई भी कला के क्षेत्र पेंटिंग करे, तो उसमें ज़रूरी नहीं कि पेंटिंग के माध्यम से हमको कुछ सीखने को मिले। उस पेंटिंग के माध्यम में हम पूरी की पूरी मेरे मोरल वैल्यू को उसी में डिस्क्राइब कर दे, ऐसा नहीं ना हो सकता है। तो हम क्या करें, पेंटिंग बस अच्छी बनी है, मज़ेदार है, बहुत ही अच्छा दिखने में लग रहा है, बस हो गया, हमको बहुत अच्छा लग रहा है। ज़रूरी नहीं कि हम सब चीज़ में पढ़ाई को ही घुसाएं, सब चीज़ में हम मोरल वैल्यू को ही घुसाएं, ठीक है। तो हमारे सेंसेस को बहुत अच्छा लगना चाहिए। फीचर आई थिंक अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब देखिए चौथे Aestheticism में बात करें तो मेजर फॉलोवर की बात करते हैं। तो मेजर फॉलोवर में कौन थे, इसके major follower of the aestheticism, इसमें जो छः बहुत ही मेजर थे इसमें, जो कि Aestheticism पर बहुत ही वर्क किए थे। पहला है ऑस्कर विल्डे, जो कि अठारह सौ चौवन से उन्नीस सौ के बीच में काफ़ी वर्क लिखे थे। उसके बाद है स्विनबर्नी, जिसका ये एज जिसका ये इस एज के बीच में काफ़ी उसका बहुत ही वर्क आया था, जिसको जो कि Aestheticism पर आधारित था। इसके बाद है साइमंस, उसके बाद है बैरन बर्नोनली और आर्थर साइमंस, और उसके बाद है अर्नेस्ट डॉसन, ठीक है। ये पाँच को छः को याद रखिएगा। And other were the major follower of the aestheticism in English literature, और बहुत सारे ऐसे हुए जो मेजर फॉलोवर रहे Aestheticism in English literature के Aestheticism में, ठीक है। अब the Victorian critic like Walter Pater, देखिए एक विक्टोरियन क्रिटिक, क्रिटिक का मतलब क्या होता है, जब कोई वर्क लिखी जाती है ना तो उस पर अपना जो ओपिनियन रखते हैं, उसके अच्छे बुरे को दिखाया जाता है, तो उसको बोला जाता है क्रिटिक, ठीक है। तो उसको उसमें जो थे वॉल्टर पीटर, वो क्या किए, सपोर्ट बहुत किए किस चीज़ को, Aestheticism को ऑल आर्ट्स में, सारे के सारे आर्ट्स में Aestheticism को बढ़ावा देना। मतलब सारे, जैसे पेंटिंग का क्षेत्र है तो पेंटिंग के क्षेत्र में ऐसा बड़ा, उसमें कुछ हमेशा का हमेशा मतलब निकालने वाली चीज़ें नहीं ऐड की जाए, उसको ऐसा बनाया जाए ताकि वो मज़ेदार पेंटिंग लगे। तो इसमें Aestheticism का बढ़ावा दिया गया है, ठीक है। तो Aestheticism को डेवलप हुआ, जैसे हम म्यूज़िक ही सुनते हैं तो म्यूज़िक हमेशा कैसे अपने प्लेजर, अपने जो माइंड फ्री करने के लिए हम म्यूज़िक सुनते हैं, तो उससे हमको ज़रूरी थोड़ी है कुछ सीखने को मिलता है, बस हमको अच्छा लगता है इसलिए सुनते हैं। तो ऐसा ही है। अब ये इसका ये वाली पार्ट याद रखिएगा कि इसके मेजर फॉलोवर क्या रहे और इसको बस याद रखिएगा। अब चलिए इसके बाद में बात करें तो कंक्लूजन का बात करते हैं लास्टली, क्योंकि कंक्लूजन भी रखना बहुत ज़रूरी है। अब in the way we may summarise the theory of aestheticism in the words of John Keats, क्या है, in the way we may summarise the theory of aestheticism. हम लोग समराइज करते हैं किसके थ्योरी को, Aestheticism की थ्योरी को, in the word of John Keats, John Keats के शब्दों में। जॉन कीट्स क्या बोले इसके बारे में, त a thing of beauty is a joy forever. ये जो वही सेम बात ही बोले, a thing of beauty of joy forever. ये सारी की सारी जितने भी जितने भी आर्ट है वो क्या है, ब्यूटी का, ब्यूटी का एक प्रकार है, ठीक है। एक ब्यूटी का एक प्रकार होना चाहिए, जितने भी वर्क लिखे जाने चाहिए वो क्या होना चाहिए, एक ब्यूटी का प्रकार, उसकी ब्यूटीनेस को बढ़ावा देना चाहिए। ये बोला गया जॉन कीट्स के माध्यम से। अब the follower of aestheticism confirm that Art is art for sake. और ये क्या किए, और ये इसके जो फॉलोवर थे जितने भी छः बोले थे ना, वो सारे फॉलोवर इसके बहुत ही अच्छे रहते हैं। तो क्या कंफर्म कर दिए उस एज में कि art is the art sake, ठीक है, art is for art sake, art सिर्फ आर्ट के लिए, ठीक है, कला सिर्फ कला के लिए, उसमें कोई भी मोरल वैल्यू मोरल वैल्यू या सोशल या फिर पॉलिटिकल चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, सारी की सारी लर्निंग्स ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस उसको अच्छा लगे, नेचर के बारे में बताया जाए तो उसको सुन के अच्छा लगे, उसमें पढ़ के अच्छा लगे, तो बस ये चीज़ होनी चाहिए। तो इसको कंफर्म किए कि art is for art sake. उसके बाद दे रिजेक्टेड मोरल और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, और वो क्या किए, रिजेक्ट किए किस चीज़ को, मोरल और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को उस आर्ट में, ठीक है, आर्ट के माध्यम से उस आर्ट में ऐड करना वो लोग उतना अच्छा नहीं समझे, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ऐड ही की जाए। अब the artist must seek the beauty in the all things, और कि वो क्या जाने, वो क्या देखना चाहते थे कि जितने भी आर्टिस्ट थे, जितने भी कलाकार थे, वो अपने अपने थिंग्स में जो कि उसका वर्क था उसमें बस वो ब्यूटीनेस को बढ़ावा दिए, बस ब्यूटीनेस को देखना चाहते थे। And the beauty must give the senses pleasure, और जो कि उसकी ब्यूटी जो है हमारे सेंसेस को, हमारे जो पांच सेंसेस है उसको प्लेजर दे, ठीक है। तो इसका यही मोटिव था। Aestheticism आई थिंक अच्छे से समझ गए होंगे, और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर कोई पार्ट समझ नहीं आया होगा तो बार बार देख लीजिएगा, आई थिंक समझ में आ जाएगा। और ये क्रैश कोर्स की तरह इसे लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं बस वही कराई गई है, और जो आपका मेन कोर्स जो पूरा होगा वो आपको पार्ट टू में होगा, वो उसको मैं अच्छे से समझाऊंगा, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अभी थोड़ा मोबाइल का दिक्कत है इसलिए थोड़ी सी लेट वेट हो जाती है। कल आपका सिलेबस ख़त्म हो जाएगा, मतलब आपकी सारी चीज़ ख़त्म हो जाएगी। तो कल क्या करना है आपको, अच्छे से रिवाइज़ करना है। इस पर एक वीडियो आने वाली है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें सारे के सारे लॉन्ग आंसर को आप याद जल्दी कैसे कर सकते हो उसको देख लीजिएगा। आई थिंक आप लोग का बहुत ही आपके लिए यूज़फुल होगा, ठीक है। इसी के साथ मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, और सात दिन तक तो कहीं नहीं जाना है भाई, दस दिन तक अच्छे से पढ़ाई कीजिए आप लोग, क्योंकि आप लोग का एग्ज़ाम है। पार्ट का जो रिजल्ट होता है ना मेरे भाई, रिजल्ट में जो अगर आपका बहुत ही अच्छा मार्क्स आता है तो वो हमेशा याद रहता है कि ना भाई मेहनत तो हम किए थे बहुत अच्छे से, तो ये बहुत अच्छा पार्ट होता है, ठीक है। और कुछ लोग हैं जो रेगुलर इस वीडियो को देख रहे हैं तो उसके लिए धन्यवाद है, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हैं कुछ, तो हमको बहुत ही काफ़ी अच्छा लगता है। और सब्सक्राइबर बढ़ता है तो उसका तो मज़ा ही कुछ और है, भले ही कम सब्सक्राइबर है अभी, लेकिन थोड़ा सा भी बढ़ता है ना मेरे भाई, जब थोड़ा सा भी बढ़ता है, जैसे कि दो ही बढ़ा, चार बढ़ा, लेकिन उसका मज़ा कुछ और होता है मुझे लगता है। और कमेंट आता है तो उसको मैं ज़रूर पढ़ता हूँ, तो कमेंट भी कीजिए अगर कोई प्रॉब्लम हो या फिर कुछ अच्छा लगे तो बहुत अच्छा लगता है हमको कमेंट। इसी के साथ रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।